राजसमंद झील में राजसमंद झील का जल स्तर लगातार बढ़ता जा रहा है और झील को लेकर हर किसी में एक उत्सुकता है। झील का गेज कितना बढ़ रहा है और झील के इतिहास से जुड़े बातें भी चल रही हैं और इसी बीच में राजसमंद के समाजसेवी व भाजपा नेता गणेश जी पालीवाल द्वारा एक अनूठी पहल शुरू की गई है, एक अनूठा कार्यक्रम शुरू किया गया है, झील महोत्सव। इस झील महोत्सव का शुभारंभ हो चुका है। इसके एक कार्यालय का शुभारंभ भी एक दिन पहले राजसमंद शहर में हुआ है और इसके साथ ही विभिन्न गतिविधियां जो हैं झील से जुड़ी गतिविधियां शुरू की गई हैं। हमारे साथ में अभी गणेश जी पालीवाल हैं। गणेश जी, सबसे पहले तो आपने झील जो कि शहर ही नहीं पूरे गांव के लोगों के एक दिलों में बसी हुई है, और अब क्या ये मुख्य उद्देश्य है?
राजसमंद झील मेरे इस जीवन काल में मैंने एक बार देखी भरी हुई, तो वो आनंद का क्षण जो यहाँ के राजसमंद के लोग हैं इतने खुश थे, इतने प्रसन्न थे। मैं खुद भी बार बार इस झील पे नौ चौकी से लेकर इरिगेशन वगैरह और छतरियों की साइड में उस समय गया, देखा, आनंद के पल में मतलब यहाँ के लोग बहुत ही प्रसन्न थे। तो आ, मैंने सोचा यार ये इस बार विपरजय जो तूफान आया था उस दिन एक दिन में राम दरबार छलका और गोमती मैया रात्रि को राजसमंद में आ गई। तो लगा कि इस बार झील भरेगी और धीरे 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 झील का स्तर ऊपर उठता गया। तो मन में एक विचार आया कि राजसमंद झील भरना हमारे लिए जैसे उत्सव हो उसी प्रकार से है, तो हमें यहाँ पे इस उत्सव को महोत्सव में बदलना चाहिए, ठीक है ना। तो इस प्रकार से पहले दो दिन का विचार आया कि दो दिवसीय कार्यक्रम करें। फिर मेरे कुछ मित्रगणों ने सलाह दी कि इसको एक दिन बढ़ाएं। इस प्रकार से अच्छी अच्छी सलाह को मानते हुए दो से तीन किया, तीन से चार और फिर ये पाँच दिवसीय महोत्सव अपने अलग अलग कार्यक्रमों को लेकर ये मनाया जा रहा है।
इसमें मुख्य रूप से कार्यक्रम सबसे पहले थोड़ा सा ब्रीफ करेंगे, ये ये कार्यक्रम होंगे। मुख्य रूप से शुरुआत आपने कर ली है।
शुरुआत में जैसे कार्यालय का तो हो गया, अब तेईस तारीख से घेवर माता मंदिर माता जी पूजन होगा और वहाँ पर एक सौ एक कन्या सर्व समाज की वहाँ पे जिमाएंगे और उनका पूजन भी होगा। जो आज दिन तक हमारा तरीका रहा है उसी प्रकार से माता जी को नमन करते हुए इस कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे घेवर माता मंदिर से। सुबह साढ़े नौ से दस के बीच में ये कन्या पूजन और माता जी पूजन का कार्यक्रम का तेईस तारीख को होगा। और इसके उपरांत चौबीस तारीख को सुबह सात बजे से झील सफाई का अभियान जो एक महत्वपूर्ण है, क्योंकि हमें ये संदेश भी देना है कि झील को स्वच्छ रखना, साफ रखना हम सबका भी कर्तव्य है। हम प्रशासन के साथ साथ में हम यहाँ के जिम्मेदार नागरिक हैं और हम सब भी इसे साफ रखने में थोड़ा योगदान देवें। तो झील सफाई का अभियान सुबह सात बजे से शुरू होगा, जो वो साढ़े नौ दस बजे तक वो चलेगा। उसके उपरांत दोपहर बाद में फिर पौधारोपण का कार्यक्रम वासोल छतरी के पास में और कुछ इरिगेशन गार्डन यहाँ पे चौबीस तारीख को ये लगभग साढ़े बारह एक बजे के लगभग वो कार्यक्रम वहाँ पे होगा। और इसी प्रकार से 25 तारीख को शाम को यमुना जी पूजन, झील को हम यमुना स्वरूपा मानते हैं, तो यमुना आरती वहाँ पे करेंगे झील पे, अपने द्वारकाधीश प्रभु के मंदिर के घाट के वहीं पे, तो प्रभु के चरणों में वहाँ पे यमुना आरती होगी।
किस जगह होगी ये?
और हम कुछ आटे के दीपक तैयार कर रहे हैं, तो आटे के दीपक में वो दीपदान वाला कार्यक्रम होगा। तो वो घाट पे हम सीढ़ियों पे और कुछ दीप अंदर पानी में भी प्रवाहित करेंगे, तो वो भी खाकरे के दोने में, ठीक है। तो वो आटे के दीपक और ये बाद में मछलियाँ उसे आसानी से खा सके, ताकि कोई किसी प्रकार का कहीं वहाँ पे कचरा गंदगी वगैरह नहीं हो। और फिर रात्रि को भजन संध्या का कार्यक्रम 25 तारीख को ही रहेगा, वहीं द्वारकाधीश प्रभु के उधर ही घाट पे।
वो कहाँ होगी?
और 26 तारीख सुबह, ये बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है, और 26 तारीख को सुबह प्रभु दर्शन होंगे और प्रभु दर्शन के बाद में हम झील पूजन करेंगे। झील पूजन के बाद में एक बहुत ही बड़ी चुनड़ी का निर्माण करवाया है। वो चुनड़ी इस झील को, इस महोत्सव में जो हम यमुना स्वरूपा झील मानते हैं, इस इस यमुना स्वरूपा झील को चुनड़ी ओढ़ाएंगे। उसमें बड़ी संख्या में शहरवासी, माता बहनें और ग्रामीण क्षेत्र से लोग आएंगे, युवा साथी भी आएंगे और चुनड़ी उत्सव में बढ़ चढ़कर मैं निवेदन भी कर रहा हूँ सभी से कि मतलब इसमें भाग लेवें और पधारें और एक इस अलौकिक नज़ारे को आ, मतलब सभी अपनी आंखों से देखें, प्रभु द्वारकाधीश के चरणों में इस झील के महत्व को समझें और जो झील भरी हुई कैसी लगती है, हमारी राजसमंद झील एक छोटा सागर लगती है, उसके स्वरूप को आप देखें छब्बीस तारीख को। उसके पश्चात में आ, ये चुनड़ी महोत्सव,
पर इसमें कोई पद्म पद यात्रा भी है इसमें, परिक्रमा?
हाँ, ये चुनड़ी महोत्सव के बाद में आ, मतलब पाँच पंद्रह मिनट बाद में ये लगभग साढ़े ग्यारह के लगभग हम यहाँ से पद यात्रा पूरी परिक्रमा क्षेत्र, इस झील का जो परिक्रमा क्षेत्र है पूरा शहर आ गया। शहर से फिर हम सेवाली होते हुए भगवानदा, मोरचना, पसून, फिर वहाँ से छापर छापरखेड़ी, किरणपुर वगैरह होते होते रात्रि विश्राम हम तासोल में करेंगे। वहाँ पर एक भव्य कवि सम्मेलन का आयोजन रात्रि को रखा गया है, जहाँ पे हमारे राजसमंद की बहुत सी प्रतिभाएं हैं, बहुत से अच्छे अच्छे कवि हमारे राजसमंद में हैं जो राष्ट्रीय स्तर पर जा रहे हैं, टीवी पे आ रहे हैं। ऐसे कवि अपने तासोल में कवि सम्मेलन में भाग लेंगे और उनके सानिध्य में वहाँ के आसपास के गाँवों के लोग भी आएंगे और हम सब रहेंगे। और 26 के बाद में फिर 27 को सुबह हम सुबह का अल्पाहार वगैरह लेकर चाय नाश्ता करके फिर निकलेंगे, जो मंडावर, भाणा, लवाणा, वासोल होते हुए फिर लास्ट में प्रभु द्वारकाधीश के चरणों में आके इस यात्रा का समापन करेंगे। यही कार्यक्रम
इसमें मुख्य रूप से ये इतना भव्य कार्यक्रम है, निश्चित तौर पर पहले से लोग उत्सव उत्सव का माहौल है और उसी को महोत्सव बनाने जा रहे हैं, तो निश्चित तौर पर काफ़ी अच्छी पहल है। और इस पहल में कौन-कौन लोग और भी विशेष तौर से बाहर से लोग शामिल होंगे?
यहाँ पे पूरे ज़िले में न्योता दे रहा हूँ। मैं तो अभी कलेक्टर साहब के वहाँ पे भी जाके न्योता दे के आया हूँ और सारे लोग, इसमें कोई पार्टी पॉलिटिक्स नहीं है, इसमें भाजपा, कांग्रेस और अन्य पार्टियाँ सभी पधारें और सरकारी गैर सरकारी सभी संस्थान इसमें पधारें, क्योंकि हम झील संरक्षण का संदेश दे रहे हैं, जल संरक्षण का संदेश दे रहे हैं, पर्यावरण की दृष्टि से हम पर्यावरण बचाने के लिए हम ये संदेश साथ में लेके चल रहे हैं, स्वच्छता का, पौधारोपण का, हम अच्छे काम को लेकर ये कार्यक्रम कर रहे हैं पाँचों दिन। तो इसमें सभी आपके माध्यम से मैं सभी झील का हित चाहने वाले लोगों को मैं आमंत्रित करता हूँ।
बिल्कुल राजनीतिक कार्यक्रम नहीं है, लेकिन राजनेता अगर कोई कार्यक्रम आयोजित करता है तो उसमें स्वतः ही राजनीति से जुड़े लोग भी शामिल होते हैं। तो मेरे को यूँ यूँ तो नहीं है कि राजनीतिक दृष्टिकोण से ये कार्यक्रम,
ऐसा नहीं है, राज
क्योंकि दावेदार हैं अलग अलग, जैसे कोई यात्रा निकाल रहा है, कोई आ, आ, अलग शिविर लगा रहे हैं, तो उसी दौड़ में अब आपने भी ये शुरू।
मैंने किया, लेकिन ये शुद्ध रूप से पिछले वर्ष जो राज महोत्सव हुआ था मुझे काफ़ी अच्छा लगा, उसमें मैं भी सहभागी रहा था। लेकिन उसमें एक चीज़ मैंने जो देखी कि राणा राज सिंह जी ने जो एक ऐतिहासिक झील का निर्माण कराया है कि वाकई में ये झील को किसी भी छोर से देखो, हमें लगता है कि आज के दौर में ऐसी झील का निर्माण असंभव है। हम करते हैं सीमेंट सरिया कांक्रीट से काम करते हैं, लेकिन यह जो आ, काम कर रखा है, आप नौचौकी की पाल पे जाके देखिए, आप मंदिर पे देखिए, इरिगेशन साइड में जाके देखिए, और जहाँ पे हमारी चादर चलती है वो देखिए, वहाँ पे वो छतरियों का जो लेवल देखे, मतलब मतलब बहुत ही आश्चर्य वाली बात है कि उस समय मशीनरी युग नहीं था, उस समय इतनी तकनीक नहीं थी, फिर भी उन्होंने आ, किस तरीके से इस शानदार झील का निर्माण किया होगा। हमें राज सिंह जी हमारे परम पूज्य हैं, उनके इस जो उन्होंने या बनाई, उन्होंने नौचौकी पे कितनी शानदार नक्काशी करवाई है और पत्थर का काम करा, इतने बड़े बड़े पत्थर कैसे लाए होंगे, एक आश्चर्य की बात है। और उनको लाके यहाँ पे, और उसमें से एक बूंद पानी नहीं रिसता है, तो ये बहुत बड़ी बात है। हमें उनके सम्मान में ये कार्यक्रम करना है और ये कार्यक्रम कर रहे हैं। और मैं चाहता हूँ कि राणा राज सिंह जी वैसे उन्होंने ऐसा काम किया कि वो हमेशा अमर रहेंगे। जो हम नारा बोलते हैं कि जब तक सूरज चांद रहेगा राणा राज सिंह जी का नाम रहेगा। तो मैं चाहता हूँ कि ये उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है राणा राज सिंह जी ने, और ये ऐसा कार्यक्रम उनकी स्मृति में आगे और भी होना चाहिए। और मैं प्रयास करूँगा आगे भी शहर के गणमान्य लोगों से।
इसका इसका राजनीतिक दृष्टि से भी आप दावेदार भी हैं तो इसका भी कहीं ना कहीं फ़ायदा तो मिलेगा, जनता जुड़ेगी।
उसके लिए लगातार 25-30 वर्षों से मैं काम कर ही रहा हूँ, जनता से मैं जुड़ा हुआ हूँ, तो राजनीतिक व्यक्ति तो हूँ, वो कोई बा, बात नहीं, लेकिन हम राजनीति में रहते हुए भी सामाजिक सरोकार के काम कर सकते हैं, अच्छे काम कर सकते हैं, ज, आ, मतलब अच्छे संदेश वाले काम कर सकते हैं। पर्यावरण को बचाना ये हमारा भी कर्तव्य है, हमारी झील का संरक्षण हम सबका भी कर्तव्य है। हम केवल सरकारों के भरोसे नहीं रह सकते और हम मन में एक कल्पना लेके चल रहे हैं कि हमारी झील हमेशा भरी रहे, शहरवासियों को हमेशा पानी मिलता रहे और हमारे क्षेत्र के किसानों को भी हमेशा पानी मिलता रहे। ऐसा कुछ काम आगे चल के हम ये इसके बाद में भी करना चाहेंगे। झील हमारे राजसमंद की धड़कन है, हमारी आत्मा है और हम इसे संवार कर रखेंगे और ये हमेशा भरी रहे, ये प्रभु से कामना करता हूँ।
चलो बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद गणेश जी। ये मुख्य रूप से आपने देखा झील महोत्सव, झील के संरक्षण की बातें हैं, संवर्धन की बातें हैं, पर्यावरण की बातें हैं और अप्रत्यक्ष तौर पर राजनीति की बातें भी हैं, क्योंकि गणेश जी पालीवाल आयोजक हैं, गणेश जी पालीवाल भाजपा के दावेदार भी हैं। निश्चित तौर पर हर क्षेत्र के लोग उसमें जुड़ते भी हैं। नौचौकी झील किनारे इस राजसमंद झील महोत्सव की शुरुआत होने जा रही है और उस शुरुआत में कन्या पूजन होगा और इसके साथ ही इस महोत्सव में शहर के साथ ही ग्रामीण क्षेत्र से बड़ी तादाद में लोग शामिल होंगे और उस महोत्सव के हर एक पहलू को हम आप तक पहुंचाने का प्रयास करते रहेंगे। आप जुड़े रहिए Jaivardhan news के साथ। धन्यवाद।
The Maruti Nandan Grand Nathdwara स्थित एकमात्र ultra luxurious five star hotel.
Rajsamand जिले की एकमात्र five star hotel the Maruti Nandan Grand में भोजन की स्वादिष्ट थाली अब सिर्फ दो सौ नब्बे रुपए में। Shrinathji की नगरी नाथद्वारा में इस सुनहरे अवसर का आनंद अवश्य उठाएं।
Maruti Nandan Grand, think Nathdwara, think Nandan Grand.